मन्द प्रारब्द दूसरा तीवर प्रारब्द और तीसरा तीवर तम प्रारब्द दूसरे नंबर का हमारा कर्म अगर हमने बहुत बेकार कर्म है हमारे बहुत तकलीफ है बहुत कष्ट है बहुत दुख है शिव महापुरान की कत्था कहती है कि सद्गुरु की शर्ण चले जाओ संत महात्मा जोगी सन्यासी तपस्वी साधक उपासक कोई सद्गुरु के पास जाकर निवेदन करो तो कुछ हमारे पूर्वका करा हुआ पाप कटना प्रारंब हो जाए कि हमारा पुराना पाप धीरे धीरे कट लेगा कि सद्ग करने कि पिर एक निवेदन करूंगा जीवन में अगर बहुत तकलीफ है बहुत कष्ट है आपको पहले भी कहा फिर कहते हैं पनात्री पड़ेगी जो माग महिने में शिवरात्री पड़ती है उससे भी प्रबल शिवरात्री ये शिवरात्री निस उनिस वर्ष के दो बार गेप करने के बाद 183 वर्ष के बाद आएगा और 183 वर्ष के बाद फिर इसमें की शिवरात्री प्राप्त होगी और 183 वर्ष किसने देखे और निवेदन करूंगा अगर जिंदगी में थोड़ी सी तकलीफ है दुख है कष्ट है परेशानी है तो उस शिवरात्री को हाथ से मत जाने देगा अली शिवरात्री को आपको पहले भी कहा कि क्या क्या वस्तू भगवान शंकर को हम रात्री के समय पर चड़ा दें जिससे हमारा रोक समाप्त हो जाए हमारी बिमारी समाप्त हो जाए हमारे जीवन में सुक समर्धी लच्मी आ जाए वो समर्पन का भाव और शिवरात्री आने में दे रही है और आपके जीवन में बहुत कष्ट है बहुत कष्ट महाराज पाँच कमल गटे पाँच बेल पत्र तामबे के लोटे में जल भर कर रख लीजिए सीधे हात पर उस कलश को रखो जिसमें पाँच कमल गटे और पाँच बेल पत्र रखी है श्री शिवाय नमस्त उभ्यम शिव महा पुराण का मूल मंत्र जैसे भागवत का मूल मंत्र है ओम नमो भगवते वासु देगा शिव महा पुराण का मूल मंत्र है श्री शिवाय नमस्तु भ्यम इस मंत्र का पाँच बार स्मर्ण करकर आपको जो तकलीफ है उसको हिरदय चित्य से धर कर मस्तक से कलश को लगा कर किसी एकांतेश्वर महादेव उपर एकांतेश्वर महादेव मतलब अपने गाउं से नगर से शहर से जो बाहर खेड़े में हो बिल्कुल बाहर जिस शिवलिंग पर कोई पूजन करने ना जाता हो एकांत में बेठे हो जंगल में बेठे हो कहीं किसी विरप्छ के नीचे बिराजमान हो ऐसे कांतेश्वर महादेव उपर अपनी कामना करकर वो जल समर्पित कर दो एक बेल पत्र एक कमलगटा उठाकर अपने घर पर ले कर जाओ जो तकलीफ बहुत जादा हो रही है पांच दिन में आपको मालूम पढ़ जाएगा पांच दिन में अंतरा जाएगा शिव का अनुमोदन करो शंकर का इसमर्ण करो महाराजी यह अश्विन का जो अधिकमा से 183 वर्ष के बाद बापिस आएगा योग यह योग पहले मिल जाता 19 वर्ष में पर अब मिलेगा 183 वर्ष एक किनी माता जी का प्रिष्न था मुद्ध्ध्यान में नहीं आ रहा है तो कहां से थी कि उन्हें एक प्रिष्न किया था वाटसब पर लिखा हुआ आया था कि उनके घर में कोई बहुत ज्यादा बिमार पड़ा हुआ है और बहुत बुजूर गए लगवग लगवग 95 साल की है और शरीर गल गया शरीर में कीडे पड़ रहे हैं सिश्टर को बुलाते हैं डॉक्टर को बुलाते हैं तब उनको साप करते हैं सरीर इतना गल चूगा उसके लिए क्या करना चाहिए एक निवेदन करूंगा एक भगवणी में गेहूं रख लीजिए एक पात्र में गेहूं जो बहुत बुजूर को हो चुकी है कीडे पड़ रही है तो पात्र में गेहूं रखकर उन माता जी की सीधे हाथ की तीन उंगलिया उस गहूं में डालकर उनका नाम और गोत्र बोल कर वो गेहूं गाय को खिला दीजिए पात्र किसी गरीबडे को भिच्चूक को दे दीजिए महराज तीन या चार दिन में है कीड़ पढ़ रहें चरिर के अंदर और सारी छार टपक टपक कर गिर रही है तो उनकी मुक्ती हो उनका मोट applies कि है जो मताजी कर रही हूंति jurisdictions गीता जी सुना टुर्श पाठ लिए जब रच्रदिया कुछ गुदान करा दिया सब करा दिया पर मुक्ती है पर हमारी आदत है हम पडोस की काकी आती है तो उसको प्रणाम करते हैं मासी सास आती है तो उसको नमन करते हैं चाची सास आती है तो उसको नमन करते हैं और घर में सास बेठी रहती है उसको कभी नमन नहीं करते हैं आदत है ना मारी दूसरों को तो हम प्रणाम कर लेंगे हम कितना इस्वन कर रहे हैं हम तो भगवान संकर के मंदिर में भी जाते हैं तो चल करते हैं गए मंदिर में आपका लोटा उठा लिया पानी भर लिया संकर जी को चड़ा दिया लोटा दूसरे का पानी दूसरे का मंदिर भी दूसरे पानी चड़ा दिया वह इतनी साती बत्वा मान सिर्फ पल्लू मल्लू रहे कि यह से पानी चड़ा है संकर भगवान भी सोचे काय को नो टंकी करे रहे पानी दूसरे का, लोटा दूसरे का, संकर जी पे चड़ा रही, अगर संकर को जल चड़ाना है तो घर से लेकर जा, लोटा भी घर से लेकर जा, और अगर मंदिर का पानी लिया है, मंदिर का लोटा लिया है, तो एक रुपे लोटे का किराया, और एक रुपे जो लाइट जल पानी बहरा जिस पुजारी ने उसका दो रुपिया दान पेटी में डाल तब जाकर तू संकर को पानी चड़ाएगी तब संकर उस जल को सिकार करता किसी की लगी लगाई धाली मिल जा पूजन की और तुम सिरपे पल्लू लेकर कुंकु चाबल रोली बोली सब चड़ा दो और विचारी बात में आये तो देखे तो हैं सब साथ तो क्या भगवान स्विकार करेगा भगवान इसा स्विकार नहीं करें फेन निवेदाने बरसाती मेंड़क मत बनो रही अच्छे से सेवा करो थोड़ी करो पर अच्छी करो घर से पानी लेकर जाओ कल कोदवाली चुराय से अमर इस योर के कोदवाली चुराय से कोई बहन जी आई थी ते-तीस माल पुआ लेके कर गुरु जी संकल्प करा दो हमने का पानी लाओ तो कि तुमारे यह नहीं है हमने का हमारे यह तो कुआ है चावल लाओ तो कि गुरु जी पूजन मंडप में होंगे रहा चावल जरासा हमने कब आपिस घर जाओ निकलो कितनी बार भागवत सुनी राजा बली के दरवाजे पर बामन भगवान खड़े है राजा बली बामन भगवान से कहता है परभू आपके एक हाथ में चत्र है दूसरे हाथ में कमंडल है तो राजा बली कहता है आपके कमंडल का जल दे दो मैं संकल्प छोड़ देता हूं बामन भगवान कहते है राजन अगर मेरे कमंडल का जल लेकर तूस संकल्प छोड़ेगा तो वो संकल्प मन नहीं होगा तुझे स्विकृत नहीं होगा किसी की लगी लगाई थाली में से कुंकु चावल चड़ा दोगे तो कुछ मिलना है क्या अरे बोलो तो विष्णु पुराण में तो यहां तक लिखा है कि किसी का लगा हुआ दिया किसी का दिया मंदिर के अंदर रखा था तुमने अपना डबा खोल कर बत्ती निकाल कर उसके दिये में रख कर जला दी और सोच दिये कि मेरे खूब बड़ा काम कर दिया तो उसका तो फली नहीं कर जाओ तो उस मन्दिर में पहले से पॉस दिये ग्यारा दीये तुम रख कर आओ तो जलाो दूसरे के रखे हुए पचासज बार बाती जला कर आना उसका कोई फल नहीं मिलने वाला उसका कोई फल नहीं है हमारा झुद का जल लेकर जाओगे, घुद का लोटा लेकर जाओगे, तो फ़ल, यहां तो सुयम भागवत कर रही है, राजा बली के सामने बामन भगवान कते है, राजन तेरे कमंडल को लेकर रा, उससे संकल्प छोड़, अगर मेरे जल का संकल्प छोड़ेगा, तो उसका कोई फ शुकराचार जी का, शुकराचार जी का कमंडल उठा कर लाया, इसलिए सुकराचार जी कमंडल के अंदर जाकर बेड़ गया, एक आँख लगा कर देखते रहे, जल बाहर नहीं निकल ने दिया सुकराचार जी ने, कि मेरे कमंडल का जल केसे निकल जाए भला, फिर भी राजा नहीं माना तब एक कुसा खीच कर उसकी टोटी में दी तो सुकराचार जी के आँख फूड़ गई सुकराचार जी ने का राजा बली तु जान नहीं पाया मेरे कमंडल का जल लेकर गया और मेरी आख फूटी है मैं तुझे श्राब देता हूँ कि तु सत्ता से भीन हो जाएगा राजा बली की पूरी सत्ता चली गई पोरी सत्ता मात्र कमंडल के जल के कारण चलेगी, तो आप जगर दान करने जा रहे हो, आप तन्या दान करने जा रहे हो, आप गवदान करने जा रहे हो, आप भस्त्र दान करने जा रहे हो, आप माल्पुय का दान करने जा रहे हो, आप स्वर्ण दान करने जा रहे हो, तो जल चावल आपका होना चाहिए संकल्प आपका होना चाहिए दूसरे का नहीं इसलिए नेमी शारण में जो 108 शिव महापुरान की पोथी बिठाई तो वहाँ जो संकल्प छूटा आपके घरों में छड़वाया घर के अंदर और 15 अक्टुम्बर को जो शिवरात्री का उस्सव रात्री को 9 बचकर 20 मिनिट से 10 बचकर 20 मिनिट पर इसी टीवी चैनल पर जो हम कराएंगे उसका संकल्प आप अपने घर में बेट कर छोड़ना यहां नहीं अपने घर में और अगर कोई यहां आता भी है तो साथ में पानी की बोटल लाओ चावल लाओ पूजा की थाली लाओ फिर बेठाओ अपना संकल्प अपना होना उसका फल हज्जारो गुना प्राप्त होता है दूसरे का जल दूसरे का चावल स्विकार कर लिया उससे फल की कामना नहीं है इस बहुत बहले चार गंटे तक तुम धोलक बजा बजा के गाताम अबा का अंदा में ता तो दरा पानी और नीनाए भोलाना वाके रहूंगी बोले को अपना बना के रहूंगी शंकर बहुत बहुत साधना कर ने की वी जरूत नहीं संकर तो करते तीन बार ताली बजादो बंबं बोल दो उतने में वी राजियों पानी नीवी चड़ाए चलेगा ताली नीवी बजाए चलेगा बंबं नी बोला चलेगा शंकर कशिव महापुरान की कथा कहती है इतना वीना बने तो मेरे मंदिर के सामने से निगल कर चले जा उतने में भी कल्यान कर दूँगा ये वीना बने तो मेरे मंदिर का शिखर देखले शांकर का अन्मोदन करने वाला शिव कैस्मरन करने वाला तुक अगर मालूम पड़े प्रारब्द के कारण कोई कर्म के कारण हमें मिल भी रहा है तो वो समाक तो होगा और बाबा से कहते है रहे नाना भोला सब दुख काटो हो मारा बाबा बस करपा करकर मेरे दुखों को काटिये बाबा बोले शिप उस बुजुर्ग से कहते हैं तुम्हें कर्म का भोग भोगना पड़े बाबा ये कर्म का भोग मनुष्य क्यों भोगता है संक्तर कहते हैं पूर्व में जो करकर आयो उसके अनुसार फल मिलता है अभी दो दिन पेले की कता याद करो कता में कहा था को भगवान ने धन दे दिया जिसके घर में ददस नोकर लगे और घर का मालिक इतना चड़ा पहन कर टीसट पहन कर कुट्टे को छीची करा रहा है तो किसी ने प्रिश्न किया था गुरुदेव इनके घर में ददस नोकर लगे इनके घर के बच्चों को तो नोकरानिया पाल रहें दासिया पाल रहें और सेड़ जी अच्छा चड़ा पहन के टीसट पहन के कुट्टे को छीची करा रहा तो यह कहीं लिखा अरे गरुन अर्निंग बाक में तू करा रहा है तुमने भी देखा हो गर जित्ते लोग टीवी पर गथा सुन रहें तहीं बताओ इमानदारी से अपनी अपनी सुक्रती बेज ना हो वाट्सप पर जरू अगुझ ocas Ministre ओ सुब। 수बर है लोग कुत्ता इसतां से गुपाएं तब इन जायए तो फेलु कुत्ता उदर जाय तो रहा हमें यह समझ में ये उनिया है कि ये कुत्त्ते को गुपार्या कि कुत्त इसे गुमार रहा हो भी दर जाय कहां कर देख हुख अ अगवान की आखों से तू बच नहीं पाएगा, तू बच नहीं पाएगा, कर्म का भोग भोग ना पढ़ सी अड़ेगा, चाहिर रो के भोगो, चाहिर हस के भोगो, इसलिए निवेदा ने को बढ़िया चका चक, खाओ, प्यों मोच खरो, जिंदगी अलमस्त जी ओ, कितनी भ तुक्षी रहना, मुस्कुराते रहू, क्योंकि आखरी में जू फोटो टंगेगा वो तु मुस्कुराने वाला ही टंगेगा, तुम बले जिंदगी रोके निकाओ, फोटो में तुम इसमाइल देते ही मिलो, कि माला तंगी रहेगी, मुस्कुराते हूँ, जित्तों के घर भी किर्टन में स्मर्ण में इतना सवय गया कि जाने दो जो बचा उसको शंकर में लगा दो शिव में लगा दो हुआ कि अ एक कर्म का भोग-भोग ना si और प्रारभ्द की दूसरी जो प्रारब्द की गती है उसको कहा तीव प्राब्द इसके भोग को अगर तुम भोग रहे हो दुख आया है तो संत सत्गुरु की शर्ण में जाकर कहो दुख मिटेगा तीसरा है तीवरतम प्रारब्द इस प्रारब्द में अगर बहुत जादा दुख आ गया तो कुछ ना करिये एक काम करो एकांत में बेटकर शिव का इसमर्ण करिये शंकर का बर्जा कि बतकेश्ष्वर महादेओ और अबहते प्लेश्वर महादेओ कि प्लेश्वर महादेओ को जिस जगहा पर है ददीची शी की धर्म पत्न Bali सुवार्च के सम्मुक में दधीची रिशी के प्राण देवता ले लेते हैं, अस्तियों का कंकाल हो जाते हैं दधीची बाबा, उनकी धरम पतनी रोती हुई, अपने पेट पर पत्थर मारती है गर्ब को नश्ट करने के लिए, वहां शंकर भगवान प्रगठ होते हैं, जलके पेड के नीचे जनमा, उसका नाम पिपला दुआ, दो महादेव, अपनी पुस्तिका में लिखकर रख लो एक बटके इश्वर महादेव, और एक पिपले इश्वर महादेव, अदालत में कोई कारवई चल रही है, अदालत में कोई केस चल रहा है, अदालत में कोई चल रही है नहीं जीत मिल रही नहीं विजय मिल रही हार गए पेशियां लगा लगा कर एक बढ़ के नीचे बालू मिट्टी का मिट्टी का शिविलिंग बनाकर उसकी पूजन करो पूजन आर्चना करकर दही तीन चम्मच नाम लेकर चड़ाओ जिसके साथ किस चल रहा है और तीन चम्मज दही चड़ा कर उस दही को उठा लो और रुमाल पर उसके चापे लगा लो सफेद रुमाल पर बागवान चंकर की पूजा आरचना करकर जल में विश्वर जन कर दो बटकेश्वर महादेव का नाम लेकर और उस रुमाल को घड़ी बना कर रख लो अगली पैसी जब हो उसको साथ लेकर जाओ कि जल्दी निप्टेगा विजय प्राप्त हो मात्र तीन सुमार करिये बटकेश्वर का इसमन उसी तरह पिपलेश्वर महादेव कितने भी बड़ी जिंदगी में रोग हो चाहे कैंसर जैसा हो लीवर हो किटनी हो कितना भी बड़ा रोग हो अशन प्रघस्वर महादेव का इसमनन करिये फीपल के पेड के नीचे शंकर भगवान के शिवलिंग का निरमान करकर उसकी पूझन अर्चना करिये उस पर श्याच चड़ाई पीपल का बुक्ष आवले का बुक्ष शमी का बुलपतर का बुक्ष ये ओषभी पूर्ण है माराद डाक्टर ने कह दिया डाइलेसे स्कराना जरूरी है तो एक बार इश्यू महापुराण का उपाई जरूर करना डाइलेसे स्कराने से पहले पाच छोटे-छोटे पीपल के पत्ते लेना शंकर जी का शिविलिंग का निर्मान पीपल के पेड के नीचे करना मट्टी का पार्थी श्विलिंग निर्मान करकर उसकी पूजन करकर बेलपत्री पाच चड़ा कर पाच पीपल के पत्ते पाच शमी के पत्ते शंकर पर चड़ा देना आर्थी पूजन करना शमी का पत्ता बेलपत्र छोड़कर पाच पीपल के पत्ते उठा लेना जिस व्यक्ति को डाइलेसेस का बोला है उस व्यक्ति को पांचो पत्ते पीस कर चान कर पिला देना तीन दिन बाद फिर जाकर डाक्टर को चेक करवाना डाक्टर डाइलेसेस का मना कर देगा लीवर किड्नी अपना काम करना प्रारम कर देगा पीपलेश्वर महादेव की पूजन, पीपल के पत्ते की आउषधी, जीवन का सुख दे जाती है, कोई पीपलेश्वर महादेव सहज नहीं है महाराज, कितना विचित्र वढ़ना ने प्रेक्टिकल जरूर करना, सी और वाला महाराज कहीं जूट तो नहीं बोल रहा, और वा महापुरान की लेखनी है, बेदवियाज जी महाराज वर नन करे गलत नहीं कर से, किसी को बहुत खुन निकल रहा, बहुत, एक्चिनेंट हो गया, खुन पर खुन निकल रहा, उसको अगर होश है, और वो होश में है, तो पाँच पीपल के पत्ते किसी भी विरक्षे के तो मात्र पिपलेश्वर महादेव, बहुत बड़ा आपरिशन कराने जा रहे हो, तो उसके पंदरा दिन पहले पिपलेश्वर महादेव का पूजन करकर, अर्चना करकर, भगवान शिव का इस्त्मर्ण करकर, पीपल के पत्ते की माला बनाकर, हनवान जी को चड़ा कर फिर और ऑपरेशन की जरुवत ना पड़े, शरीर का जिसका ऑपरेशन है वो अच्छा हो जाए, स्रिष्टो, पिपलेश्वर महादेव, भगवान शिव, ओ घड़दाने, संक,